सरकार बनाने में जी तोड़ मेहनत करने वाले किरोड़ी लाल मीणा दो महीने से मंत्री पद छोड़कर बैठे हैं, लेकिन उनकी पार्टी में ही कोई सुनने वाला नहीं है। सही मायने में देखा जाए तो राजस्थान की जनता का अपमान किया गया है, लेकिन अब यही वोटर्स कमल का फूल हमारी भूल बोल रहा है कि मोदी के नाम पर वोट मांगे गए और भजन लाल जैसा मुख्यमंत्री थोप दिया गया। इसी तरह से तमाम वादों के साथ भाजपा सत्ता में आई, तीन मंत्रियों समेत करीब बीस विधायकों ने बगावत कर दी। करीब नौ महीने पहले राजस्थान में सरकार बदली। लोगों को लगा कि भाजपा सरकार आने के कारण अब राजस्थान में Ram Rajya आने वाला है। double engine की सरकार में पूर्ण सुरक्षा, किसानों के अच्छे दिन, बेरोजगारों को सरकारी नौकरी और रोजगार, paper leak से मुक्ति, RPSC भंग होगी और गहलोत सरकार में जो paper leak हुए उनकी CBI जांच होगी। इसी तरह से तमाम वादों के साथ भाजपा सत्ता में आई और अब नौ महीने बीत चुके हैं, लेकिन राज्य सरकार की क्या हालत है ये बयां करना बेहद आसान है। video में सब कुछ वही बताने वाला हूँ। उससे पहले थोड़ा भूतकाल में चलेंगे, जहां पता करेंगे कि कैसे अशोक गहलोत और डिप्टी सीएम रहे सचिन पायलट की आपसी जंग के कारण कांग्रेस सत्ता से बेदखल हो गई थी। दिसंबर 2018 में 100 सीटों के साथ बनी कांग्रेस सरकार में पांच साल तक अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच खूब घमासान देखा गया। इस दौरान सरकार के डेढ़ साल में ही उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट और उनके गुट के तीन मंत्रियों समेत करीब बीस विधायकों ने बगावत कर दी। प्रदेश में चौंतीस दिन तक हाई प्रोफाइल ड्रामा चला। उसके बाद सचिन पायलट को कांग्रेस आलाकमान ने सरकार के ढाई साल होने पर मुख्यमंत्री बनाने का वादा किया, लेकिन जब वादे को याद दिलाते दिलाते सचिन पायलट सरकार के आखिरी साल में पहुंच गए, तब उनके सब्र का बांध टूट गया। उन्होंने अप्रैल 2023 में एक दिन का अनशन किया। उसके एक महीने बाद पांच दिन की अजमेर से जयपुर तक की यात्रा निकाली। उस यात्रा की समाप्ति पर सचिन पायलट और उनके साथियों ने जो हुंकार भरी, उसे लगा कि पार्टी दो फाड़ हो जाएगी, लेकिन उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ। आखिर चुनाव का समय आ गया। सीएम रहते अशोक गहलोत अपनी छवि चमकाने के लिए पानी की तरह सरकारी पैसा बहाया, लेकिन फिर भी उनको सफलता नहीं मिली। सचिन पायलट और पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा की मेहनत के कारण कांग्रेस की लाज बच गई। गहलोत के कारण जो कांग्रेस पूरी तरह से डूबने की कगार पर थी, कड़ी मेहनत के दम पर सचिन पायलट और गोविंद सिंह डोटासरा ने उसे सत्तर सीटें दिलाकर इज्जत बचा ली। सवा तीन साल तक अध्यक्ष रहते हुए सतीश पूनिया के अथक परिश्रम, किरोड़ी लाल मीणा के paper leak के खिलाफ धरने प्रदर्शन, सदन में राजेंद्र राठौड़ की जोरदार उपस्थिति और अंत में नरेंद्र मोदी का राजस्थान में जाकर प्रचार करने का प्रतिफल ये मिला कि भाजपा को 115 सीटों के साथ पूर्ण बहुमत मिल गया। ये तो पहले ही तय हो चुका था कि पूर्व मुख्यमंत्री vasundhra raje को अब दोबारा सीएम नहीं बनाया जाएगा, लेकिन ऐसा किसी को उम्मीद नहीं थी कि बिना किसी अनुभव के पहली बार जीते हुए विधायक bhajanlal sharma को तानाशाही से राज्य की जनता के ऊपर थोप दिया जाएगा। सात दिन की मशक्कत के बाद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह दिल्ली से एक पर्ची लेकर आए और vasundhra raje से खुलवाया गया। पर्ची देखकर vasundhra raje चौंक गई। वसुंधरा को ये तो पता चल चुका था कि उनको मुख्यमंत्री नहीं बनाया जाएगा, लेकिन ये अंदाजा नहीं था कि लाल जैसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाकर जनता के ऊपर थोप दिया जाएगा। दो डिप्टी सीएम बने और बाद में मंत्रियों में भी vasundhra raje के गुट को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया गया। एक तरह से कहें कि पार्टी ने vasundhra raje को बीते जमाने की मानकर विचार ही करना बंद कर दिया। जैसे सीएम बिना किसी अनुभव के हैं, ठीक वैसे ही अधिकांश मंत्री भी पहली बार ही बने हैं। विधानसभा के पहले ही सत्र में कांग्रेस नेता भाजपा पर हमलावर हो गए। गोविंद सिंह डोटासरा ने भाजपा सरकार को parchi sarkar और भजन मंडली कहकर खूब उपहास उड़ाया। Bhajanlal ने भरतपुर से टिकट मांगा था, लेकिन पार्टी ने सांगानेर से टिकट दे दिया, जहां प्रचार में वो आधे क्षेत्र में भी नहीं पहुंच पाए। अपने क्षेत्र को ठीक से नहीं देख पाने का नतीजा ये हुआ कि आज सांगानेर में जो दुर्गति हो रही है उसका Bhajanlal को ज्ञान भी नहीं है। असल बात तो ये है कि आज नौ महीने बीतने के बाद भी सरकार के मंत्री ही bhajanlal sharma को मुख्यमंत्री के तौर पर स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। मुख्यमंत्री के करीबी भाजपा कार्यकर्ताओं के अलावा भाजपा के पदाधिकारी कार्यकर्ता भी खुश नहीं है। कई बार जीते हुए विधायक तो छोड़िए, जो पहली बार जीते हैं या संगठन में काम करते हैं वो भी थोपे हुए मुख्यमंत्री को लेकर दुखी हैं। सरकार बनाने में जी तोड़ मेहनत करने वाले किरोड़ी लाल मीणा दो महीने से मंत्री पद छोड़कर बैठे हैं, लेकिन उनकी पार्टी में ही कोई सुनने वाला नहीं है। सवा तीन साल तक कड़ी मेहनत करने के बावजूद चुनाव से कुछ समय पहले अध्यक्ष पद से हटाए गए सतीश पूनिया को हरियाणा प्रभारी बनाकर राज्य के बाहर भेज दिया गया है। अपना आखिरी चुनाव हार गए राजेंद्र राठौड़ सत्ता और संगठन में अपने लिए स्थान तलाशने का प्रयास कर रहे हैं। राज्य के अधिकारी बेलगाम हैं, मंत्रियों को कोई रास्ता दिखाने वाला नहीं है। मुख्यमंत्री bhajanlal sharma सहज व्यक्ति हैं, लेकिन उनको आभा मंडल ने ऐसे घेर लिया है कि उनको पता ही नहीं चल रहा है कि राज्य की कितनी बुरी दुर्दशा हो गई है। मुख्यमंत्री के करीबी लोग दावा करते हैं कि मुख्यमंत्री तो बहुत ही अच्छे आदमी हैं, जैसे कोई देवता हो। हो सकता है ये बात सही हो, लेकिन मुख्यमंत्री देवता उन्हीं लोगों के लिए हैं जो उनके करीबी हैं। बाकी से जाकर पूछ लीजिए जनता कैसे त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही है। जिन्होंने सरकार बनाने में परिश्रम किया था वो दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे हैं, और जिनका कोई योगदान नहीं था उनको सत्ता की कुर्सी पर थोप दिया गया है। सही मायने में देखा जाए तो राजस्थान की जनता का अपमान किया गया है। क्या राज्य की जनता ने Bhajanlal को मुख्यमंत्री बनाने के लिए वोट दिया था? वास्तविकता तो यह है कि राज्य तो छोड़ ही दीजिए, बल्कि सांगानेर की जनता ने भी Bhajanlal को वोट नहीं दिया। सांगानेर के वोटर्स ने कमल का फूल देकर वोट दिया, लेकिन अब यही वोटर्स कमल का फूल हमारी भूल बोल रहा है। आप सोचिए, जहां पार्टी को देखकर वोट दिया जाता है, जब सरकार बन जाती है तब आभा मंडल वाले चंद लोगों के अलावा प्रदेश की आठ करोड़ जनता को कुछ नहीं मिलता है, तब लोकतंत्र का क्या ही अर्थ रह जाता है। एक विधानसभा क्षेत्र की जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह देकर वोट देती है और बाद में विधायक की नाकामी के कारण लोगों के काम नहीं होते हैं, तब ये लोग किसे बोले। राजस्थान का इससे अधिक दुर्भाग्य नहीं हो सकता है कि मोदी के नाम पर वोट मांगे गए और Bhajanlal जैसा मुख्यमंत्री थोप दिया गया। सांगानेर का भी इससे अधिक दुर्भाग्य नहीं हो सकता कि ऐसे व्यक्ति को थोप दिया गया जिसको क्षेत्र की जनता से कोई मतलब ही नहीं है। Bhajanlal को पार्टी ने सांगानेर से टिकट देकर जिता दिया, लेकिन उनका मन आज भी भरतपुर में ही लगा हुआ है। राज्य में अपराधों की सूची लंबी होती जा रही है। पिछली सरकार के आखिरी छह महीने में जितने अपराध हुए उससे दस फीसदी ज्यादा इस सरकार के शुरुआती छह महीने में हो चुके हैं। यानी जो भाजपा अपराध मुक्त राजस्थान का वादा करके सत्ता में आई थी, उसने अपराध कम करने के बजाय बढ़ा दिए हैं। मुख्यमंत्री bhajanlal sharma निवेश लेने जापान और कोरिया गए हैं, लेकिन जब तक राज्य में उद्योगों के अनुकूल वातावरण नहीं होगा तब निवेश कौन करेगा। जब vasundhra raje पहली बार मुख्यमंत्री बनी तब अपराध कम हुए थे। उसके बाद गहलोत राज में हमेशा की तरह अपराधों का वातावरण बना है, जिसके कारण विदेशी तो क्या कोई देशी निवेशक भी राज्य में इन्वेस्ट नहीं करेगा। इसलिए ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि औद्योगिक वातावरण के बिना अधिकारियों के निर्देश में चल रहे मुख्यमंत्री bhajanlal sharma का जापान दौरा खोखला साबित होने वाला है।